तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे History of Novel. जी हाँ, ये आपके महाराष्ट्र बोर्ड के इंग्लिश के क्लास ट्वेल्व के सिलेबस में है, ड्रामा सेक्शन में। तो दोस्तों इसे हम स्टार्ट करेंगे, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने आपके महाराष्ट्र बोर्ड के इंग्लिश के क्लास ट्वेल्व के सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर लिया है। तो अगर आपने उन सभी चैप्टर के वीडियोस को अब तक नहीं देखा तो सिंपली ऊपर एक आई बटन होगा, उसमें आप क्लिक करें, आपको सभी चैप्टर के वीडियोस मिल जाएंगे। और हाँ, आप हमारे चैनल को भी Subscribe कर दें, क्योंकि दोस्तों जब भी मैं आपके सिलेबस से रिलेटेड वीडियोस बनाऊंगा आपके पास वो पहुंच जाएगा। मैं आपको बता दूं कि अभी बहुत सारे वीडियोस मैं बनाऊंगा आपके सिलेबस से रिलेटेड, तो चैनल को ज़रूर Subscribe कर दो। और मुझे उम्मीद है कि आपने अब तक कर दिया होगा, अगर नहीं किया तो वीडियो को स्टॉप करो, पहले चैनल को Subscribe करो, फिर इस वीडियो को देखो। तो चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कहा गया है कि एटीन्थ सेंचुरी में इंग्लिश लिटरेचर में दो न्यू रिफॉर्म्स आए, मतलब कि अठारहवीं सदी में इंग्लिश लिटरेचर में दो नया रूप आया, एक the periodical एसे और दूसरा नॉवेल। तो दोस्तों इस चैप्टर में जैसा कि आपको नाम से पता चल रहा है, हम पढ़ेंगे सिर्फ और सिर्फ नॉवेल के बारे में। अब यहाँ पर कहा गया है novel helps readers to live purposeful and virtuous life, यानी कि अगर आप नॉवेल पढ़ते हो और उसे अच्छे से समझते हो ना, तो इससे आप पर्पसफुल और वर्चुअस लाइफ जियोगे। A novel is a relatively long narrative fiction. जी हाँ, नॉवेल जो है वो लंबा होता है, प्रोज से लंबा। प्रोज मतलब दोस्तों जिसे हम कहते हैं स्टोरी। और दोस्तों ये नॉवल कुछ और नहीं, ये प्रोज से ही उत्पन्न हुआ है। मीन्स ये जो कहानी होती है ना, बस इसी को पार्ट वाइज में और बहुत ही लंबे कर कर समझा दिया जाता है, उसी को कहते हैं नॉवेल। अब दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि जो नॉवेल है ना, वो डेराइव्ड हुआ है इटालियन वर्ड नॉवेला से, और इस नॉवेले का मीनिंग है new. Novel is easier to understand than drama and poetry, यानी कि दोस्तों नॉवेल बहुत ही आसान होता है समझना रादर देन ड्रामा और पोएट्री से। और अब यहाँ पर बात होती है दोस्तों मॉडर्न एरा के बारे में। In modern era novel has adopted literary prose. Novel as a literary genre has a history of two thousand years ago. जी हाँ दोस्तों, ये जो नॉवेल है ना, ये दो हज़ार साल से दो हज़ार साल पहले से चल रहा है। और अब यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि जो ग्रीक रोमांसेस होता है ना, ये दो से छः सेंचुरी तक चला और ये अपने लिस्ट में टॉप पर था। और पहले बहुत सारे नॉवल लिखे गए थे, यानी कि बिल्कुल स्टार्टिंग में, और उन सभी नॉवेल्स का बहुत ही इम्पैक्ट था लिटरेचर पर। तो दोस्तों ये सभी नाम से आप यहाँ पढ़ सकते हो, जैसा कि कैंटरबरी टेल्स, ये बहुत ही फेमस नॉवेल है, आपको पता होगा, नहीं पता तो मैंने आपको बता दिया। दुनिया का सबसे पहला नॉवेल था मुरासाकी शिबुकुस का, और दोस्तों इस नॉवेल का नाम है टेल ऑफ गेंजी टेन टेन, यानी कि इस डेट में ये पब्लिश्ड हुआ था। European novel start with Don Quixote by Spanish writer. और दोस्तों यूरोप में जो नॉवेल स्टार्ट हुआ था ना, उस नॉवेल को स्टार्ट किया था डॉन क्विक्सोट ने, यानी कि यूरोप में सबसे पहला नॉवेल इन्होंने लिखा था और ये एक स्पेनिश राइटर थे। यहाँ पर एक और नॉवेल की बात आती है मिग्यूल डी सर्वेंटेस। तो दोस्तों ये जो नॉवेल है ये पब्लिश्ड हुआ था दो पार्ट में। पहला पार्ट इसका पब्लिश्ड हुआ था 1605 में, दूसरा 1615 में। जो जो डेट्स मैं आपको बता रहा हूँ आप अच्छे से सुन लो क्योंकि ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों इसलिए मैं यहाँ पर टेक्स्ट में डाल देते जा रहा हूँ, तो आप क्या करना, आप इन सभी के स्क्रीनशॉट ले लो। अब दोस्तों बात होती है यहाँ पर आफ्टर 1740 यानी कि 1740 के बाद के बारे में। Novel originated as the literary form in England, novel design for both middle and lower class people. तो दोस्तों 1740 के बाद जो नॉवेल बना ना वो बहुत मीन्स ऐसा डिज़ाइन हुआ जिसे मिडल क्लास और लोअर क्लास पीपल पढ़ सके। तो दोस्तों यहाँ पर ये सभी कुछ नॉवेल्स है, इंपॉर्टेंट नॉवेल्स है और इन सभी नॉवेल्स के जो राइटर्स हैं ना ये सब है। तो आपको क्या करना है, आपको इन सभी को रीड करना है बहुत ही अच्छे से। The Pilgrim's Progress by John Bunyan, यहाँ पर दोस्तों लिखा है, आप पढ़ते जाइए। Initiated the plenteous and colourful tradition in English novel. Means ये सभी जो नॉवेल है ना दोस्तों, और ये जो है ये इनके राइटर है। तो ये नॉवेल जो है इन्होंने इंग्लैंड का जो ट्रेडिशन था उसे कलरफुल कर दिया। और and was followed by means ये सभी लोग जो है इन्होंने भी हेल्प किया इंग्लैंड के वातावरण को कलरफुल करने के लिए। इसका मतलब दोस्तों अच्छे से बताऊं तो ये जो नॉवेल है ना, ये सभी नॉवेल जब इंग्लैंड में आया तो वहाँ का लाइफ स्टाइल चेंज होने लगा। तो यहाँ पर सभी नाम हैं, आप पढ़ते जाइए मेरे साथ। Daniel Defoe, Robinson Crusoe, Moll Flanders, ये सब क्या है दोस्तों, ये सभी नॉवेल्स के नाम हैं। और ये जो डैनियल डिफो है ये ऑथर है, और यह है जोनाथन स्विफ्ट, ये भी ऑथर है और इनका एक बहुत ही फेमस नॉवेल है जो कि दोस्तों मैंने पढ़ा है, जिसका नाम है Gulliver's Travel. Other major novelist of eighteenth century are Samuel Richardson, Pamela or Virtue Rewarded and Clarissa, both epistolary novels. Means दोस्तों ये जो है ये एटीन सेंचुरी के नॉवेल है और इन्होंने ये सभी नॉवेल्स को लिखा है, Pamela, Virtue Rewarded and Clarissa, और जो जो है यहाँ पर Henry Fielding, Laurence Sterne and Tobias Smollett. ये दोस्तों नॉवेल नहीं है, ये लोगों का नाम है। The tradition was enriched by many other stalwart novelist such as Charles Dickens, Walter Scott, Nathaniel, अरे सॉरी मेरा मतलब नेथानियल हाउथ्रोन, अरे यार कैसा कैसा नाम है, होरास वैलपोल, थॉमस हार्डी, हाँ ये बहुत ही फेमस है, Wilkie Collins, H G Wells.
ये सभी कौन है दोस्तों? ये सभी नॉवेलिस्ट है। जब पुराने पुराने नॉवेलिस्ट का काम तमाम हुआ, मतलब कि जब वो इस दुनिया से लुढ़क गए, तब ये लोग आए और इंग्लैंड के ट्रेडिशन को, यानी कि इंग्लैंड में नॉवेल को आगे बढ़ाया। इंग्लैंड क्या पूरे दुनिया में। The twentieth century is marked by the modern topics and innovative styles and techniques and widened angles of views by the novelist like E M Forster, James Joyce, Joseph Conrad, Henry James, George Orwell, Graham Greene, D H Lawrence, William Golding and Anthony Burgess. ये सभी कौन थे दोस्तों? ये सभी वो नॉवेलिस्ट थे जिन्होंने अपना नाम दिया, मीन्स जिन्होंने अपने काम से अपने नाम को रोशन किया ट्वेंटीथ सेंचुरी के बाद। They widened the circumference of the genre by writing political, social, psychological and other modern issues in their novels. Means दोस्तों ये सभी लोग अपने नॉवेल्स में पॉलिटिकल, सोशल, साइकोलॉजिकल और मॉडर्न इश्यूज़ के बारे में लिखते थे अपने नॉवेल में। कौन लोग? ये सभी लोग जो ट्वेंटीथ सेंचुरी में आए। There are immigrant authors like Salman Rushdie जो कि इंडिया से थे, वी एस नाइपॉल ये छे, ये थे दोस्तों ट्रिनिडैड, ट्रिनिडैड जी हाँ ट्रिनिडैड टोबैगो जो कि वेस्ट इंडीज़ का है। टीम काजुओ इशिगुरो ये दोस्तों जापान से थे और मेनी अदर्स। ये सभी कौन है? ये सभी दोस्तों बहुत ही फेमस नॉवेलिस्ट है। यहाँ पर आपको सिर्फ इन सभी का नाम याद रखना है और कौन-कौन कौन से सेंचुरी से थे ये आपको याद रखना है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों यहाँ बात होती है जेन ऑस्टन के बारे में, जो एक लेडी थी और ये बहुत ही बड़ी नॉवेलिस्ट है। जी हाँ, बहुत ही बड़ी तो बहुत ही बड़ी। Has been ruling over the minds of people through her novels. ये अपने नॉवेल से लोगों के दिमाग में छा गई थी, मतलब कि बहुत ही फेमस हो गई थी। और दोस्तों अब यहाँ पर बात आती है ब्रॉन्टे सिस्टर्स के बारे में। ये सिर्फ दो सिस्टर्स थे, एक का नाम था एमिली और दूसरा का नाम था चार्लोट, यानी कि एमिली ब्रॉन्टे और चार्लोट ब्रॉन्टे। इन दोनों के वर्क्स के बारे में कहा गया है, मीन्स इन्होंने जो जो नॉवेल्स को लिखा है उनके बारे में कहा गया है। द वदरिंग हाइट मैंने इसे पढ़ा है। Jane Eyre, Mary Ann Evans alias George Eliot wrote the novels reflecting psychological insight. और दोस्तों जो जॉर्ज एलियट है ना, इन्होंने ऐसा नॉवेल लिखा था जो रिफ्लेक्ट करता है, यानी कि जो दर्शाता था साइकोलॉजिकल इफेक्ट। अब यहाँ पर दोस्तों बात होती है वर्जीनिया वुल्फ के बारे में। ये भी बहुत ही बड़ी राइटर थी और दोस्तों इन्हें कहा जाता है pioneer of the stream of consciousness. ये क्या है ये मैं आपको आगे बताऊंगा क्योंकि ये चैप्टर में अच्छे से आगे में डिस्कस हुआ है। ये दोस्तों एक टेक्निक है जो कि इंग्लैंड के नॉवेलिस्ट यूज़ करते हैं। अगाथा क्रिस्टी ने अपना प्लेस बनाया था लिटरेचर की दुनिया में। ये नॉवेल लिखती थी क्राइम के ऊपर, यानी कि जो होता है ना, गोली मार दिया किसी को, कोई मर गया, ये हो गया, चोरी हो गया, लूट हो गया, डकैती हो गया, तो इन सभी चीज़ों के ऊपर ये अगाथा क्रिस्टी नॉवेल लिखती थी। Hercule Poirot and Miss Marple are the evergreen detectives created by her. Harper Lee Margaret Atwood, Toni Morrison and Alice Walker have evaluated the tradition further to prosperity. ये सभी क्या है? ये सभी दोस्तों नाम है और इन्होंने भी लिटरेचर की दुनिया में बहुत ही नाम कमाया। अब दोस्तों यहाँ पर बात होती है थोड़ा सा इंडियन सिनेरियो के बारे में, यानी कि इंडियन जो राइटर है और इंडिया में जो जो नॉवेल का वर्क था उन सभी के बारे में। तो दोस्तों राजमोहन्स वाइफ बाय बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, ये दोस्तों पहला इंग्लिश रिटन नोवेल था बाय एन इंडियन, मीन्स ये बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जो भी नाम है, ये पहले इंडियन थे जिन्होंने इंग्लिश नॉवेल लिखा था। और दोस्तों यहाँ पर कुछ फेमस इंडियन नॉवेलिस्ट के नाम दिए गए हैं जिन्होंने बहुत ही नाम कमाया लिटरेचर की दुनिया में। आप यहाँ पर उन सभी के नाम को सिंपली पढ़ लो। Mulk Raj Anand, R K Narayan, Raja Rao were the major trio who prevailed in the period after that novelist like Anita Desai, Nayantara Sehgal and Arun Joshi and Manohar Malgonkar. ये सभी जो लोग थे ना दोस्तों, इन्होंने इंडिया में इंग्लिश नॉवेल की दुनिया को पलट दिया। जी हाँ, ये आए और इन्होंने बहुत ही अच्छे अच्छे वर्क लिखे। और यहाँ पर कुछ नाम है दोस्तों, अमिताभ घोष, विक्रम सेठ एंड उपमान्यु चैटर्जी। ये कौन है? इन्होंने दोस्तों इंडियन नॉवेल में नए नए फीचर्स को लाया। और कुछ के सालों में, यानी कि दोस्तों अभी आसपास के सालों में ये जो राइटर है ना, ये आगे आए, मीन्स ये बहुत ही फेमस हुए और इनके बारे में दुनिया को पता चला। उनके नाम है सलमान रशीद, अरविंद अडिगा, अरुंधति रॉय, किरण देसाई, किरण नागरकर। ये सभी दोस्तों नाम है, आप इन सभी नाम को याद रखना। अब दोस्तों हमें यहाँ पर बताया जाता है नॉवेला क्या होता है, तो चलिए हम जान लेते हैं। तो दोस्तों प्रोज होता है यानी कि एक स्टोरी होता है और एक होता है नॉवेल। तो इन दोनों का जो बीच का चीज़ है, यानी कि जो स्टोरी से बड़ा हो और नॉवेल से छोटा हो, उसे कहते हैं नॉवेला। तो इजी लगा ना, मैंने बहुत ही अच्छे से समझाया। तो अगर अब तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो कर दो, जल्दी कर दो। ये दोस्तों कुछ नॉवेला है, आप इनके बारे में पढ़ लीजिए। तो दोस्तों अब हम जानते हैं कि नॉवेल के एलिमेंट्स क्या-क्या होते हैं, यानी कि एक नॉवेल में क्या-क्या चीज़ होता है। तो दोस्तों सबसे पहले होता है नॉवेल में थीम। थीम मतलब दोस्तों सेंट्रल आइडिया, यानी कि किस आइडिया के ऊपर, यानी कि किस चीज़ के बेसिस के ऊपर ये नॉवेल लिखा गया है। दूसरा होता है दोस्तों प्लॉट। प्लॉट कहते हैं समरी को, यानी कि जो मैं आपको अभी समझा रहा हूँ ना, इसे पूरा प्लॉट कहते हैं। इसे तो नहीं कहते हैं, अगर किसी कहानी को शॉर्ट कर कर समझाया जाए उसे कहते हैं प्लॉट। तो इसे तो मैं लॉन्ग कर ही के समझा रहा हूँ, मैंने बहुत सारी स्टोरीज़ को समझाया है शॉर्ट करके, तो उसे कहते हैं प्लॉट। और दोस्तों आप कैरेक्टर तो आपको आप सभी को पता होगा, एक स्टोरी होता है उसमें जो जो कैरेक्टर होते हैं, राजू, मोंटू, बबली, पिंकी, डब्बू, लब्लू, जो जो है, ये सभी को कहते हैं कैरेक्टर्स। और दोस्तों सेटिंग्स, ये वो लड़का लड़की वाला सेटिंग नहीं है। यहाँ दोस्तों सेटिंग मतलब है एक नॉवेल कहाँ पर बेस्ड है। मीन्स मान लो हम किसी कहानी को पढ़ रहे हैं और उस कहानी का पूरा सीन एक ट्रेन में है, तो उस नॉवेल का सेटिंग हो गया ट्रेन में। या दोस्तों मान लो लंदन, एक नॉवेल है जो कि लंदन के बारे में, मीन्स जितनी भी चीज़ें हैं उस नॉवेल में सभी कैरेक्टर, सभी चीज़ें, सभी इवेंट्स हुआ है उस लंदन सिटी में, तो उस नॉवेल का सेटिंग हो गया लंदन। समझ में आ गया अच्छे से? तो दोस्तों अब हम जान लेते हैं कॉन्फ्लिक्ट। इसके इसका मतलब तो आपको पता होगा, जब दो लोगों में लड़ाई होता है नॉवेल में, दो फोर्सेस में, फोर्सेस मतलब आप हीरो और विलेन भी कह सकते हैं और दूसरे चीज़ों को भी आप कह सकते हैं। तो जब जो दो फोर्सेस में फाइट होता है उसे कहते हैं कॉन्फ्लिक्ट। तो आपके चैप्टर में लास्ट में एलिमेंट्स का पोर्शन है ले लैंग्वेज स्टाइल। तो the language and techniques used by the author for the narration is known as style, यानी कि जो टेक्निक ऑथर यूज़ करते हैं नैरेशन के लिए, यानी कि हमें बताने के लिए, उसे कहते हैं स्टाइल। और दोस्तों यहाँ पर वोकैबुलरी का भी यूज़ होता है। तो दोस्तों ये सभी हो गए एलिमेंट्स। अब हम जानेंगे इस चैप्टर का लास्ट पोर्शन जो कि है types of novels, यानी कि कौन-कौन से टाइप्स के नॉवेल होते हैं। तो ये सभी नॉवेल के टाइप्स है। आप दोस्तों सिंपली इन सभी के नाम को पढ़ लीजिए और बुक में जाए और इनका डेफिनेशन पढ़ लो। बहुत ही इजी इजी डेफिनेशन है। यहाँ तो मैं आपको बता दूंगा, आप हिंदी में समझ लोगे, लेकिन दोस्तों आपको इसका इंग्लिश डेफिनेशन पढ़ना ज़रूरी है। जी हाँ, बहुत ही ज़रूरी है। तो जाए और आप एक बार बुक खोले और पढ़ ले। सब मैं ही पढ़ा दूँ, थोड़ा तो मेहनत करना पड़ेगा बिड़ू। तो दोस्तों यहीं पर ये वीडियो एंड होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको इस चैप्टर को मैंने अच्छे से समझा दिया। और हाँ दोस्तों, अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो आप हमें ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करके मदद कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इन सभी वीडियोस में कसम से सच कह रहा हूँ, बहुत मेहनत लगता है, बहुत मतलब बहुत। तो आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करके हमारा मदद कर सकते हैं। ये दोस्तों मेरा गूगल पे और फ़ोनपे और Paytm का नंबर है, तो आप कर सकते हो, कंपलसरी नहीं है। इफ़ आपके पास है, आप प्रोवाइड कर सकते हो तो आप करो, क्योंकि अगर आप सोचते हो कि हम यूट्यूब चैनल से बहुत कमा लेते हो, कमा लेते हैं, तो आप बिल्कुल गलत हो, क्योंकि दोस्तों ज़रा सा भी यूट्यूब सपोर्ट नहीं करता है एजुकेशनल चैनल को। This is the harsh truth of YouTube.